आध्यात में कहानिया नमश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल आध्यात में कहानियों में दोस्तों आज की कहानी का सीर्षक है विवाव पूर्व की आपचारिकताएं जी हाँ ये है रामायन से चलिए शिरू करते हैं महराज जनक के कनिष्ट भ्राता कुंश द्वज सांकाश पुरी में रहकर राज का प्रबंद किया करते थे सीता के विवा का समाचार पाकर महराज वे सभी शांकपुरी के मितला आ गए अपने अगर्ज महराज जनक तथा गुरू शनातन जी को प्रणाम करने के पक्षात वे बोले है भ्राता आयोध्या पती पधार चुके हैं इसलिए अब विवा संबंदी कारों का शुब आरम कर देना चाहिए इस पर जनक जी ने शतानन्द जी से कहा हे गुरुवर भाई कुश द्वज के कहने के अनुसार हमें शुब रीतियों और विधी विधानों के अनुसार कार प्रारंब करना चाहिए आंत आप सीग्र जाकर अयोध्यपती महराज दशरत को राज कुमारों सहित आदर पूर्वग यहां पर लिवा लाएं शतानन्द जी जनवासे में महराज दशरत के पास पहुँचे और उनसे आदर पूर्वग बोले महराज मितला नरेश महराज जनक अपने कनिष्ट भ्राता कोश द्वज परिजनो एफ समस्त मंत्रियों के साथ आपके दर्शन के लिए उत्सुख है और अपने दर्बार में आपकी प्रदिक्षा कर रहे हैं इसलिए आप अपने मंत्रियों सहित पधार कर उन्हें कृतार्थ कीजिए राजा जनक का आदेश पाकर राजा दशरत गुरु वशिष्ट मंत्रियों एव राज कुमारों के साथ वहाँ पर पहुँचे जहां राजा जनक उनकी प्रतिक्षा कर रहे थे मिथलापती ने खड़े ओकर उन्हें सब कस्वागत किया और उन्हें बैठने के लिए अथोचित सान्पदान किया जब सब अपने अपने स्थानों पर राजमान हो गए तो इच्छवाकू वश के गुरु वशिष्ट जी ने राज कुमार का गोत पढ़ना प्रारंब किया जो कि इस प्रकार है आदी रूप स्वेमभू ब्रहमा जी से मरीची का जनम हुआ मरीची के पुत्र कश्यप हुए कश्यप के वेवस्वान और वेवस्वान ने वैस्वन्त मनु हुए वेवस्वन्त मनु के पुत्र इच्वाकू हुए इच्वाकू ने अयोध्या को अपनी राजधानी बनाया और इस प्रकार इच्वाकू कुल की स्थापना की गई इच वाकू के पुत्र कुछी हुए कुछी के पुत्र का नाम विकुछी था विकुछी के पुत्र वान और वान के पुत्र अरणे हुए अनरणे ने पृतु और पृतु से त्रिशंकु का जनम हुआ त्रिशंकु के पुत्र दुन्दुक्मार हुए दुन्द्मार के पुत्र का नाम युवनाश्र हो था युवनाथ के पुत्र मंधाता हुए और मंधाता से सुधन्दित का जनम हुआ सुसंधी के दो पुत्र हुए धुफसंधी एप प्रसे नजित धुर्वसंदी के पोत्र भरत हुए भरत के पोत्र असीम हुए और असीम के पोत्र सगर हुए सगर के पोत्र का नाम असमंज था असमंज के पोत्र अंशुमान तथा अंशुमान के पोत्र दिलिप हुए दिलिप के पूत्र भागीरत हुए इन्ही भागीरत ने अपने तपोबल से गंगा को पृत्वी पर लाया था भागीरत के पूत्र पूकृथत और ककृथ के पूत्र रगु हुए रगु के अत्यन्ध तेजस्वी और प्राक्रमी नरेश होने के कारण उनके बाद इस वन्ष का नाम रगुवन्ष हो गया रगु के पुत्र प्रवर्थ हुए जो एक शाप के कारण राक्षस हो गय थे इनका दूसरा नाम कलमाश पाद था व्रवंती में पुत्र शक्षण और शक्षण के पुत्र सुदर्शन हुए सुदर्शन के पुत्र का नाम अगनी वर्ण था अगनी वर्ण के पुत्र सीग्र और असीग्र के पुत्र मरु हुए मरू के पुत्र पशुशुक्र और पशुशुक्र के पुत्र अम्रिश हुए अम्रिश के पुत्र का नाम नहुश था नहुश के पुत्र ययाती और ययाईती के पुत्र नाभाग हुए नाभाग के पुत्र का नाम अज था आज के पोत दर्शन हुए यानि की दश्रत और दश्रत के चार पोत रामचंद्र, भरत, लक्षमन तथा सत्रुगन हुए इच वाकू कुल का वर्णन करने के पक्षात वर्षिष्ट जी का कहना है कि राजन अब आप भी अपने वन्ष परंपरा का परिचे दीजिए क्यूंकि विवाज जैसे मांगलिक अफसरों पर दोनूं भी कुल अपने अपने वन्ष का परिचे देते हैं महराज जनक बोले महरिशी आपने सरवदा उचित बात कही है अब मैं भी अपने कुल का परिचे देता हूँ प्राचीन काल में नीमी नामक एक धर्मात्मा राजा थे उनके मिथी नामक पोत्र हुआ जिन्होंने मिथला बसाई मिथी के पोत्र का नाम जनक था उन्हीं के नाम पर मिथला के राजा लोग जनक कहलाने लगे जनक के पोत्र उदावसू और उदावसू के पोत्र नंदिवर्धन हुए नंदिवर्धन के पोत्र का नाम शूरवीर था शूरवीर के पोत्र सुकेतू और सुकेतू के पोत्र देवरात हुए देवरात के पुत्र का नाम ब्रदत्र था और भद्रत के पुत्र महावीर और महावीर के पुत्र सुग्रती हुए सुग्रती के पुत्र का नाम घ्रकेतु था और घ्रतकेश्टु के पुत्र अधर और अधर के पुत्र मरू हुए मरू यानी की यहाँ पर प्रतिधंध की उत्पत्ती हुई प्रतिधंध के पूत कीर्तिरत के पूत देव मीड वेदेव मीड के पूत विबुत और विबुत के पूत महिंग्रत हुए महिन ग्रंद के पोत्र का नाम कीरती रत था कीरती रत के पोत्र महा रोमा महा रोमा के पोत्र स्वन रोमा और स्वन मोना के पोत्र हिर्दय रोमा हुए हिर्दय रोमा के दो पोत्र हुए उसमें से बड़ा मैं हूँ और मुझसे छोटा कुश द्वज है हम दोनों भाई इसी प्रदेश में रहकर राजकाज समालते थे कुछ काल पहले शांकाश्प के पराक्रमी राजा सुधमवा ने मिधला पर आक्रमन कर दिया देचाता था कि मैं सीता का विवा उनके साथ कर दू मैंने उनकी मांग पूरी नहीं की इसलिए उनके साथ मेरा युद हुआ जिसमें सुधवा मेरे हाँ से मारा गया तब से मेरा नाम कनिष्ट ब्राता कुछ द्वज सकायश पर साशन करता है और मैं मिथला पर मैं अपनी बड़ी पुत्री सीता का विवा राज कुमार राम चंदर के साथ और छोटी पुत्री उर्मिला का विवा उनके कनिष्ट ब्राता लक्ष्मन के साथ करना चाहता हूँ मैं तीन बार इस बात को दोरा कर अपनी दोनों कन्याओं आपको वधू के रूप में समर्पित करता हूँ फिर वे राजा दश्रत से कहने लगे हे निर्प्ष्रेश अब आप इसमें गौदान करा कर नंदी मुख श्राद का कार संपन कीजिए इसके पक्षात लोग प्रचलित पस्रिद्धियों पर अनुसार विवा का कार आरंभ कीजिए ये अफसर सरवदार उप्युक्त एफ कल्यार कारी है आज मगा नक्षत्र है आज से तीसरे दिन फालगुनी नक्षत्र होगा इससे अधिक उप्युक्त समय विवा के लिए दूसरा हो ही नहीं सकता आप इन दोनों भाईयों के अभ्युद्यक के लिए गौब भूमी स्वन तिल आदी का दान कीजिए वाजा जनत के कधन समाप्त होने पर महामुनी विश्वा मित्र बोले है राजन आप और राजा दश्रत दोनों के ही कुल पूर्णेता धर्म परायन कीर्थी युक एफ समान है अतह इन दोनों कुल में विवा संपन सरवधा उप्युक्त है सीता और उर्मिला भी राम और लक्षमर के सरवधा उप्युक्त है आपके कनिष्ट ब्राता कुषद्वज भी आपकी ही भाती धर्म परायन एफ प्रतिभा संपन है इनकी भी दो रूप वती सुन्दर एफ विवा योग कन्या है मैं चाहता हूँ कि विवा महराज दश्वरत के दो योग और पराकर्मी पुत्र भारत और शक्रुगन के साथ हो जाए विश्वा मित की बास सुनकर जनक बोले हे मुनिवर आपके इस आदेश को मैं सुकारते हुए मैं अपने कुल को दन समझता हूँ आप भरत और शक्रुगन को आगया दीजे की वे कुश दोज की दोनों कन्याएं यानि की मांडवी एव शुत कीर्थी को अपनी अपनी पत्नी के रूप में सुकार कर लिए इसके बाद मितला नरेश से अनमती लेकर राजा दश्रत वशिष्ट जी और विश्वामित्र जी के साथ जनवासे में लौट गए दूसरे दिन चारो राजकुमार ने याजकों को एक एक लाख स्वन मंडित सिंखो वाले गोय दान दी और भी बहुत सारा धन अभूशन रत्न आदिली को उनको मांपट दान दे दिया दोस्तों ये थी राम लक्षमर और भरत और शक्रुगन के विवा की पूर की आपचारिकता हैं जो कि मैंने आपको आज की इस वीडियो में कहानी के तोर पे सुनाई है उमीद करती हूँ कि आप मेरे अगले वीडियो का वेल बहुत ही सबर सिक करेंगे मैं आपको इसी तरह धार्मिक और पौराने कहानी कथाएं लेकर आती रहोंगी आपके अपने चैनल अध्यात्मिक कहानी कथाएं सुनना पसंद करते हैं तो आप मेरे चैनल अध्यात्मी कहानियों को तुरत लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सिस्क्राइब करना बिलकुल ना भूलिए मैं आपको मिलती हूँ जल्दी इसी चैनल पर नए जोचक जामकारी और कहानियों के साथ आप देख रहे थे आपका अपना पसंदिता यूट्यूब चैनल अध्यात्मी कहानिया